नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। संविधान के अलग अलग टॉपिक वाइज प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो 18 नंबर का टॉपिक हमारा लोकसभा जो है वो चल रहा था। इससे पहले स्टार्टिंग में हमने 20 प्रश्न देखे थे। पहला पार्ट आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसका दूसरा पार्ट, जहां पर हम इसके आगे के प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर 21 से लेकर के 40 तक प्रश्न देखेंगे और लास्ट में एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 21 से। 21 नंबर प्रश्न आपका है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जो है वो कौन सा है? ए ऑप्शन है चांदनी चौक, बी ऑप्शन है कोलकाता, और ये जरूर ध्यान रखिएगा क्षेत्रफल के आधार पर पूछा गया है। तीसरा ऑप्शन है मुंबई दक्षिण और चौथा है लक्षद्वीप। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र, वो भी क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की इन चारों ऑप्शन में से। तो पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि चांदनी चौक आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है। पर अगर क्षेत्रफल वर्ड ना लिखा होता तब आप कहते कि क्षेत्रफल की जगह मतदाता वर्ड जो है वो यूज किया जाए, तब आप लक्षद्वीप वाला जो ऑप्शन है इसके साथ जो है वो जा सकते थे इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग। और अगर बात करें सबसे अधिक या देश का सबसे बड़ा निर्वाचन क्षेत्र, तो वो आंध्र प्रदेश जो है इसका मलकागिरी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है, जहां पर कुल उनतीस लाख तिरपन हजार नौ सौ पंद्रह जो है वो मतदाता हैं। 22 प्रश्न देखते हैं, भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र जो है वो कौन सा है? लद्दाख पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन बाड़मेर, तीसरा है कच्छ और चौथा है लखनऊ। तो बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है आपका सही होगा? भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से, मैंने इसीलिए पहले कहा था कि जब क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछता है तो आपका ऑप्शन का आंसर जो है वो बदल जाता है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र आपको जो है वो बताना है। चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। तो आपका ऑप्शन पहला वाला यानी कि लद्दाख जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। लद्दाख जो है आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है। 23 नंबर प्रश्न देखते हैं कि कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के जो सदस्य हैं उनकी संख्या बढ़ाने से जो है वो संबंधित है। चार ऑप्शन है, छठा तथा बाईसवां, तेरहवां तथा अड़तीसवां, सातवां तथा इकतीसवां और ग्यारहवां तथा बयालीसवां। इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो बताइए कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? तो बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा।
कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से जो है वो संबंधित है? छठा और बाईसवां, तेरहवां और अड़तीसवां, सातवां और इकतीसवां, ग्यारहवां तथा बयालीसवां। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तो आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। सातवां और इकतीसवां संवैधानिक जो संशोधन है वो राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या जो है उनको बढ़ाने से संबंधित है। तो सी वाला यहाँ पर सही होगा। 24 प्रश्न आपका है कि लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं, प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने जाते हैं, अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा, नामांकन के द्वारा या फिर उपर्युक्त सभी। कौन सा इनमें से सही होगा? तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के जो प्रतिनिधि हैं वो चुने जाते हैं किस प्रकार से? आंसर की बात करते हैं तो प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा ही जो है वो चुने जाते हैं। 25 नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रपति लोकसभा के जो दो सदस्य हैं उनको निम्न का प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है: एंग्लो इंडियन, ईसाई, बौद्ध धर्मावलंबी या फिर पारसी। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, काफी बार मैंने आपको बताया है कि जो राष्ट्रपति के द्वारा जो दो सदस्य चुने जाते हैं वो होते हैं एंग्लो इंडियन समुदाय से संबंधित। ए वाला ही आपका ऑप्शन यहाँ पर भी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 26 नंबर। 26 प्रश्न आपका है कि लोकसभा जो है उसमें निम्नलिखित में से किसके लिए स्थान आरक्षित है? अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए, आंग्ल भारतीय वर्ग के लिए या इनमें से सभी के लिए जो है वो स्थान आरक्षित है। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आप क्या कहेंगे? सभी के लिए स्थान आरक्षित है, इनमें से सभी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। 27 नंबर प्रश्न आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टाइप के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं आयु से संबंधित कि लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु जो है वो होनी चाहिए, और यही वो प्रश्न था जो मैंने पिछले वाले वीडियो में पूछा था। तो 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 35 वर्ष, कौन सा इनमें से सही होगा? लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? चलिए बात कर लेते हैं फिर आंसर की ऑप्शन एबीसीडी में से, तो आपका बी वाला ऑप्शन जो है वो 25 वर्ष बिल्कुल सही हो जाएगा। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए 25 वर्ष की जो आयु है वो आपकी न्यूनतम होनी चाहिए। तो याद रखिएगा लोकसभा और राज्यसभा इसी में कंफ्यूजन होती है, तो लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु 25 वर्ष की होनी चाहिए। 28 नंबर प्रश्न आपका है कि कौन सा राज्य जो है वो सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? बिहार, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या फिर उत्तर प्रदेश। बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते रहेगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस करते रहें। बताना आपको यह है कि कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है, बिहार, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या लोकसभा में या, या उत्तर प्रदेश में। आंसर की बात करते हैं तो आपको इसी से अंदाजा लग रहा है, जनसंख्या सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश, उसी आधार पर आप इससे जोड़कर याद रख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में ही सबसे अधिक प्रतिनिधि भी लोकसभा में जो है वो भेजे जाते हैं। 29 प्रश्न आपका है सुमेलित करने से संबंधित कि कौन सा युग्म सही नहीं है। सुमेलित ना करके ये कह सकते हैं कि आमने सामने लोकसभा में स्थान लिखे हुए हैं, बताना है गलत किसमें है। जैसे आंध्र प्रदेश में 25 लिखे हैं, पंजाब में 13, असम में 13 पंच और पश्चिम बंगाल में 42। आपको छांटना है इसमें से कौन सा युग्म जो है वो सही नहीं है। तो चलिए बात करते हैं आंसर की, इनमें से कौन सा जो है वो गलत है। तो आपका ऑप्शन बी वाला असम जो है वो सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दे रखा है असम में लोकसभा में स्थान जो है वो 13 है, जबकि जो एक्चुअल में यहाँ पर लोकसभा में स्थान है उनकी संख्या जो है वो 14 है। आपने जो इससे पहले चुनाव हुए थे उसमें भी ये चीज़ देखी होगी। और वर्तमान में अगर बात करें असम के मुख्यमंत्री कौन है, तो पंद्रहवें नंबर के इस समय असम में जो है वो मुख्यमंत्री हैं, जिनका नाम क्या है, हिमंता बिस्वा शर्मा। हिमंत बिस्वा शर्मा जो है वो वर्तमान में असम के जो हैं वो मुख्यमंत्री हैं। तीस नंबर प्रश्न देखते हैं आपका। और जो ये हाँ हेमंत बिस्वा शर्मा मैंने नाम बताया, ये इन्होंने इसी मई माह में ही 10 मई को शपथ जो है वो ग्रहण की थी, 10 मई 2021 को। तीस नंबर प्रश्न आपका, किस राज्य का लोकसभा और राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? अच्छा प्रश्न है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। लोकसभा और राज्यसभा में प्रतिनिधित्व किस राज्य का जो है सबसे ज्यादा है? अब यहाँ पर भी वही आप बुद्धि लगा सकते हैं जो मैंने अभी बताया था, जैसे जनसंख्या के आधार पर सबसे ज्यादा बड़ा उत्तर प्रदेश, तो लोकसभा और राज्यसभा में जो प्रतिनिधित्व है वो भी आप उसी से जोड़कर याद रख सकते हैं। उत्तर प्रदेश यहाँ पर भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका इकतीस नंबर कि झारखंड क्षेत्र जो है उससे लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या जो है वो कितनी है? 14 है, 16 है, 18 है या फिर 20 है? तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। इन चारों ऑप्शन में से तो आपका लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या झारखंड में 14 है, आपका सही हो जाएगा। साथ ही साथ ये जरूर आपको पता होना चाहिए जिस भी राज्य को लेकर कोई भी प्रश्न आए कि वहां के मुख्यमंत्री कौन है। तो झारखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो इनका नाम है हेमंत सोरेन।
काफी चर्चा में भी रहते हैं, तो नाम भी आपने अवश्य जो है वो सुना होगा। ये झारखंड जो है इस समय वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। 32 प्रश्न है, निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? बताइए। चार ऑप्शन में पंजाब, असम, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश तथा राजस्थान। कौन सा इनमें से सही होगा? निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? तो चलिए बात करते हैं आंसर की। तो आपका इन चारों ऑप्शन में से आंध्र प्रदेश और राजस्थान वाला ये जो है वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश में जो लोकसभा सीटें हैं वो कितनी हैं? वो आपकी 25 हैं, और राजस्थान में लोकसभा सीटें कितनी हैं? 25 ही हैं, तो दोनों जगह समान है। और जैसे यहाँ पर ऑप्शन है उनकी अगर बात करें, जैसे पंजाब है तो पंजाब में लोकसभा सीटें कितनी हैं? तो आपकी 13 हैं। अब इसमें भी डिवीजन होता है, सामान्य वर्ग हो गया, अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, तो उसमें भी डिवीजन होता है, पर आपको नॉर्मली ऐसे पता होगा तो वो काफी है। असम की बात करें तो असम में जो है वो ये संख्या 14 है। इसके अलावा झारखंड की बात करें, झारखंड तो हमने ऊपर देख लिया, तो गुजरात की बात करें, इसको रब कर देते हैं। गुजरात की अगर बात करें तो गुजरात में जो संख्या है सीटों की वो 26 है। राजस्थान तो मैंने आपको बता ही दिया, ये राजस्थान नीचे में लिखा था। मध्य प्रदेश की बात करें तो ये संख्या जो है वो 29 है। और बचा आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु में ये संख्या जो है वो 39 है। और इन सबको अलग करते हुए यूपी आपको अवश्य पता होना चाहिए, उत्तर प्रदेश में जो है कुल 80 सीटें हैं लोकसभा की। 33 प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है, यानी कि उत्तर प्रदेश के अलावा पूछा गया है। तो बताइए, बिहार और आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, या फिर तमिलनाडु और राजस्थान, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की इन चारों ऑप्शन में से। तो बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है आपका सही होगा। चलिए फिर बात करते हैं आंसर की ऑप्शन ए बी सी डी में से। तो आपका ऑप्शन बिल्कुल बी वाला महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल जो है वो सही होगा, क्योंकि प्रश्न में पूछा गया था कि दो राज्यों का प्रतिनिधित्व जो है वो सबसे अधिक है। महाराष्ट्र में अगर बात करें लोकसभा सीटों की संख्या की तो 48 है।
यही अगर बात करें पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल में यहाँ पर जो सीटें हैं वो 42 हैं। बाकी यदि बिहार की बात करें तो बिहार में ये संख्या 40 है, इसलिए आपका जो 40 वाला है आंसर ये नहीं सही हुआ। तो इस टाइप से आपकी जो है वो अलग-अलग विभाजन किया गया है। 34 प्रश्न आपका है, वर्तमान में किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? अब देखिए मैंने ऊपर इतने सभी ऑप्शन के तक बता दिए कि इस टाइप से अगर प्रश्न आपसे पूछा जाए तो आप जो है वो कर ले जाएं। तो बताइए ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा जो है वो सही होगा। दूसरे नंबर का आपसे जो है वो पूछा गया है। वर्तमान में किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? आंसर की बात करते हैं तो आपका बी वाला ऑप्शन महाराष्ट्र यहाँ पर सही होगा। मैंने बताया ऊपर वाले ऑप्शन में प्रश्न में कि महाराष्ट्र जो है वहां पर जो संख्या है ये 48 है और ये दूसरे नंबर पे आता है। सबसे अधिक यूपी में, उत्तर प्रदेश में, जहां पर संख्या जो है वो लोकसभा सीटों की 80 है। तो ये आपका जो है वो आप क्रम याद रख सकते हैं फर्स्ट और सेकंड का। अगला देखते हैं आपका 35 कि उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? बताइए, मध्य प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? तो सेम संसदीय क्षेत्र भी आप ऊपर वाले प्रश्न के साथ जा सकते हैं, जहां पर हमने देखा महाराष्ट्र में अधिकतम सदस्यों की संख्या, उसी से आप जोड़ के इसे भी याद रख सकते हैं कि अधिक संसदीय क्षेत्र भी दूसरे नंबर पर यूपी के बाद महाराष्ट्र का नंबर ही आता है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका 36 कि बिहार में लोकसभा की जो सीटें हैं उनकी कुल संख्या कितनी है। अभी इसके जस्ट ऊपर के ऊपर प्रश्न आया तो वहां पर मैंने ऑप्शन पहला वाला दे रखा, तो वहां पर मैंने बिहार में सीटों की संख्या बताई थी। बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका सही होगा। वैसे इतना डिटेल में ना पूछ कर जो गिने चुने, जैसे बिहार हो गया, यूपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, यही सब अधिकतर पूछे जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। तो आपका पहला ही ऑप्शन यानी कि ऑप्शन ए वाला यानी कि 40 जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, बिहार में लोकसभा सीटों की कुल संख्या। 37 प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य जो है उसमें लोकसभा के कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? 9 हैं या फिर 11 हैं या फिर 13 हैं या फिर 18 हैं। बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका सही होगा। छत्तीसगढ़ राज्य को लेकर जो है वो पूछा गया है। तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की ऑप्शन ए बी सी डी में से। तो यहाँ पर यह संख्या जो है आपकी 11 है, आपका बी वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। 38 प्रश्न है, निम्नलिखित चार राज्यों में से किस राज्य से लोकसभा में सबसे कम सदस्य हैं? ये भी ठीक ठाक प्रश्न है, बताइए। आंध्र प्रदेश, हरियाणा, केरल, उड़ीसा में से कौन सा जो है वो सही होगा?
तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की इन चारों ऑप्शन में से। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन हरियाणा बिल्कुल सही हो जाएगा। ये जो चार राज्य दे रखे हैं उसमें लोकसभा में सबसे कम सदस्य जो है वो पूछा गया था। हरियाणा में सदस्यों की संख्या कुल दस है, तो दस आपकी यहाँ पर जो है इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर आप कहेंगे तो जो है वो कम है। और उड़ीसा में मैंने ऊपर भी प्रश्न में आया था तो बताया था उड़ीसा में संख्या जो है वो ट्वेंटी वन है। केरल में संख्या कितनी है? तो केरल में जो है संख्या बीस है। आंध्र प्रदेश जो है वो भी मैंने आपको बताया था, आंध्र प्रदेश में जो संख्या है वो आपकी ट्वेंटी फाइव है। तो सबसे कम किसकी हुई इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग? हरियाणा की। थर्टी नाइन प्रश्न देखते हैं, जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे और तीसरे दर्जे पर आते हैं? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। ये सेकंड लास्ट प्रश्न होगा, स्टार्टिंग में मैंने बताया था चालीस प्रश्न हम देखेंगे और एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में, तो महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, दो जो कि आप कहेंगे कि दूसरे और तीसरे दर्जे पर आपको देखने को मिलते हैं। महाराष्ट्र अड़तालीस संख्या और पश्चिम बंगाल बयालीस संख्या। ये संख्या किसकी है? लोकसभा सीटों की संख्या है। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे ही पूछेंगे। वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। तो चालीस नंबर प्रश्न आपका, लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधि जो है वो निर्वाचित होकर आते हैं? दिल्ली, पुडुचेरी, लक्षद्वीप, लद्दाख, कौन सा इनमें से सही होगा? तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा? तो आपका पहला ही ऑप्शन यहाँ पर दिल्ली जो है वो सही हो जाएगा लोकसभा में। तो दिल्ली संघ शासित क्षेत्र है, इसके सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं। सभी प्रश्न समाप्त हुए। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं, तो इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है जिसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है कि लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। इससे पहले जो पार्ट था उसमें मैंने पूछा था कि लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छित जो भी व्यक्ति है, इच्छुक व्यक्ति है, उसकी न्यूनतम एज कितनी होनी चाहिए, पर यहाँ पर वो ना पूछकर कार्यकाल जो है आपसे मैं पूछ रहा हूँ। ए ऑप्शन है तीन वर्ष, बी ऑप्शन है चार वर्ष, सी ऑप्शन है पांच वर्ष, डी ऑप्शन है छह वर्ष। और सभी अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा। आज के वीडियो में फिर इतना ही रखते हैं। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं और इससे पहले के वीडियो ना देख रहे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर चलिए अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।